सपा अध्यक्ष खिलेश व्यादव ने माफिया मुकतार अंसारी की जेल में मौत को लेका प्रदेश सरकार पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने मामले की सर्वोच नयाले के जज़ की निगरानी में जाच किये जाने की मांग की हैं। उन्होंने कहा कि यूपी इस समय सरकारी अराजक्ता के सबसे बुरे दौर में हैं। ये यूपी की कानून व्यवस्था का शून्यकाल है। उन्होंने सोशल मीडिया पर कहा कि हर हाल में और हर स्थान पर किसी के जीवन की रक्षा करना सरकार का सबसे पहला दाईत्व और कर्तव्य होता है सरकारों पर निम्नलिखित हालातों में किसी भी हालात में किसी बंधक या कैदी की मृत्य होना न्याइक प्रक्रिया से लोगों का विश्वास उठा देगा ऐसे सभी संदिक्ध मामलों में सर्वोच न्याले के न्याइधीश की निगरानी में जाच होनी चाहिए सरकार न्याईक प्रक्रिया को दरकिनार कर जिस तरह दूसरी रास्ते अपनाती है वो पूरी तरह गैर कानूनी है